दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे 17 मई 2023 आज के लव rashifal के बारे में। आज आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, आपके रिलेशनशिप की स्थिति कैसी रहेगी, आइए जानते हैं। दोस्तों aaj ka loverashifal शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा लव rashifal चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है। उसी के अनुसार इस लव rashifal को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों आज चंद्रमा मीन राशि में सुबह साढ़े सात बजे तक रहेंगे, तत्पश्चात ये मेष राशि में गोचर करेंगे। आज मेष राशि में जैसे ही प्रवेश होगा तो अश्विनी नक्षत्र के चंद्रमा हो जाएंगे। किस प्रकार की स्थिति आपके लिए निर्मित करेंगे आज के चंद्रमा, आइए जानते हैं। बात करेंगे rashifal की। rashifal में हम बात करते हैं सबसे पहले राशियों के क्रम में सबसे पहली राशि मेष राशि के बारे में। मेष राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आप ये नोटिस करेंगे कि आज बहुत ज़्यादा आपको लोग प्रभावित कर रहे हैं और लोग आपसे भी अट्रैक्ट बहुत हो रहे हैं। आज के दिन आपको इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि अगर आप एक तरफा प्यार में पड़े हुए हैं, एक तरफा प्यार किसी को करते हैं, तो उस व्यक्ति को आपको आपकी बिल्कुल भी परवाह नहीं होगी कि आपको वो कैसे कैसे हर्ट करेगा, बहुत ज़्यादा बार बार हर्ट करने वाला है, तो वहाँ पर आपको तकलीफ़ महसूस होगी। लेकिन उसके बावजूद भी वो कुछ भी बोलेगा फिर भी आपका प्यार उसके लिए और बढ़ता ही जाएगा। और ये चीज़ कहीं ना कहीं आपके लिए लागू होती है कि आप उसके पीछे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे, बहुत ज़्यादा उससे आकर्षित होंगे, प्रभावित होंगे। लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ में आज पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा बनावटी बातें करता हुआ नज़र आएगा, बहुत ज़्यादा दिखावा करता हुआ नज़र आएगा। जो उसके अंदर फीलिंग्स आपको लेकर के हैं भी नहीं, उनको भी जताता हुआ नज़र आएगा। वजह क्या होगी? वजह ये होगी कि आपको वो खुश करना चाहेगा, आपको इम्प्रेस करना चाहेगा, वो आपको भरोसा दिलाना चाहेगा, वो आपको यकीन दिलाना चाहेगा कि वो आपसे प्यार करता है। ऐसा यकीन इसलिए क्योंकि आप भी यही चाहते हैं कि वो यकीन दिलाए। और ये चीज़ें जब आपको झूठी लगेंगी, बनावटी लगेंगी, तो आपको और ज़्यादा दुख होगा, लेकिन आप बोल नहीं पाएंगे कुछ लव लाइफ में। इसलिए स्थितियां आज आप सब कुछ जानते हुए भी अनजान बन करके उस चीज़ को बर्दाश्त करते हुए रहेंगे। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं तो आज के दिन बहस की स्थिति सुबह सुबह हो सकता है कि कांटेक्ट में आ जाएं और बहस हो, फिर उसके बाद में फिर से रिश्ता सही करने की बात हो। लेकिन आज के दिन विशेष रूप से आपको इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, अगर एक्स पार्टनर खुद से लौट के आए तो उसे अपनाना नहीं है, उसे बिल्कुल भी नहीं अपनाना, उसे बात भी नहीं करनी है, उससे कोई शिकायत नहीं करनी है, उसकी कोई बुराई नहीं करनी है, उसे इग्नोर करना है। मैरिड लाइफ में आज के दिन आपके पार्टनर सुबह सुबह हो सकता है थोड़ी बहुत झगड़े की स्थिति बने, कलेश की स्थिति भी बने। हो सकता है कि वो कहीं यात्रा पर जा रहे हों, आप कहीं गए हों घर से बाहर, वहाँ पर आपके लिए स्थिति बने कि फ़ोन कॉल पर ही झगड़े की बात बने, झगड़े की स्थिति बने, लेकिन फिर उन्हें समझ आ जाएगा कि वो गलत कर रहे हैं, इसलिए स्थितियाँ सुधर जाएंगी, सही हो जाएंगी और फिर आपका दिन अच्छा जाएगा। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज का दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा ख़राब है। आज के दिन आपके पार्टनर आपको प्रायोरिटी नहीं देंगे, प्रायोरिटी तो छोड़िए, आपसे बात भी नहीं करना चाहेंगे, आपको पूरी तरह से इग्नोर ही कर देंगे, आपको नकार देंगे। वो व्यक्ति जो आपके बिना रह नहीं सकता था, अब वो आपके बिना रहना चाहेगा, तो कहीं ना कहीं आपको तकलीफ़ ज़्यादा होगी और वो पुरानी बातें याद कर करके आप परेशान रहेंगे। ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं वृषभ राशि वालों की। वृषभ राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आप डेट पर जा सकते हैं। लव लाइफ में पार्टनर बहुत ज़्यादा खर्चे करेगा आपके लिए और आज आपको घुमाने ले जा सकता है, यात्रा हो सकती है। लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखिए कि अचानक से कोई छोटी सी बात में भी बहुत ज़्यादा तगड़ा झगड़ा हो सकता है, बहस हो सकती है। इसलिए कोई भी ऐसी बात ना करें जिससे आपके पार्टनर का ईगो हर्ट हो। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में स्थिति सामान्य है। मैरिड लाइफ में आज के दिन पार्टनर छोटी-छोटी बातों को बहुत नोटिस करेंगे, इसलिए अगर छोटी भी कोई बात है तो उसमें आपको रिएक्ट करना है, आपको इमोशंस दिखाने हैं। किसी भी चीज़ में बहुत औपचारिकता या इस चीज़ में मत पड़िएगा कि ये तो नॉर्मल चीज़ है, हमें नहीं बोलना है, या कोई भी चीज़ नॉर्मल मत समझिएगा, साधारण मत समझिएगा। कोई भी बात है उसका जवाब दीजिएगा। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज के दिन आपके पार्टनर आपकी बहुत केयर करेंगे। आज वो आपके लिए बहुत खर्चे करने वाले हैं और जो आपका अगर ब्रेकअप हो गया था तो फिर से आपका पार्टनर आपकी लाइफ में वापस आ जाएगा। ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आप डेट पर ना जाएं। आज के दिन लव लाइफ में आज खास करके आपके पार्टनर आपको गिफ्ट देंगे, बहुत इम्प्रेस करेंगे, बहुत प्यार करेंगे। लेकिन फ्यूचर की प्लानिंग की अगर बात करेंगे आप तो वो इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं नज़र आएंगे और हो सकता है कि इसी वजह से आपको अजीब लगे। जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा सीरियस रहता था, जो बहुत फ्यूचर की बातें करता था, वो आज फ्यूचर की बातें करना ही नहीं चाहता है। तो इस चीज़ से आपको अजीब लग सकता है, लेकिन उसे समझने में आपको वक्त लगेगा कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की स्थिति सामान्य है। मैरिड लाइफ में थर्ड पार्टी प्रॉब्लम हो सकती है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज के दिन आपके पार्टनर बहुत इमोशनल होंगे, इसलिए उनके इमोशंस की कद्र कीजिएगा। कोई भी ऐसी बात मत कीजिएगा जिससे उन्हें हर्ट हो, जिससे उनका दिल दुखे। ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो दिन सामान्य है। लव लाइफ में पार्टनर इग्नोर बहुत करेगा और ब्रेकअप हो जाएगा। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में किसी और की वजह से, थर्ड पार्टी की वजह से वो आपको छोड़कर गए हैं, उनका बहुत पहले से ही आपको चीट कर रहे थे वो, ऐसी कुछ बातें आपको पता चल सकती हैं। मैरिड लाइफ में तकलीफ़ें बढ़ सकती हैं क्योंकि पार्टनर आपको जो कुछ प्रॉमिस किया था वो तोड़ देगा और आपके साथ में अच्छा व्यवहार भी नहीं करेगा, अपनी गलती भी नहीं मानेगा। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज का दिन आपके लिए सामान्य है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों सिंगल हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत ही खूबसूरत है। आज किसी पर बहुत भरोसा हो जाएगा और अचानक से कोई व्यक्ति जिससे आप कभी अच्छे दोस्त हुआ करते थे या पहले रिलेशनशिप में भी रहे हों, वो व्यक्ति फिर से आपकी लाइफ में वापस आ सकता है। आज बहुत अधिक चांस हैं कि आपकी लाइफ में कोई पुराना व्यक्ति वापस आए, कोई पुराने व्यक्ति से ही आपका फिर से रिलेशनशिप अफेयर बने। लव लाइफ की स्थिति शानदार रहेगी। पार्टनर बहुत सारे प्रॉमिस करेगा, कमिटमेंट देगा या फिर वो आपको अपने प्यार का इजहार करके आपके प्रति अपना भरोसा व्यक्त करेगा। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में स्थिति सामान्य है। मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा नकारात्मकता रहेगी, नेगेटिविटी रहेगी, जिससे एक दूसरे से अच्छे से बात नहीं कर पाएंगे और सबसे ज़्यादा नेगेटिविटी फैमिली की तरफ से होगी, फैमिली प्रॉब्लम की वजह से होगी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज के दिन आपके पार्टनर बहुत एहसान जताएंगे और बात बात में अभद्र भाषा का प्रयोग कर सकते हैं, इससे आपको बचना है। ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कन्या राशि वालों की। कन्या राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज का दिन आपके लिए कतई अच्छा नहीं है। आज के दिन, आज अगर आप किसी के नज़दीक जाते हैं तो वो आपको सिर्फ और सिर्फ हर्ट करेगा, आपको तकलीफ़ देगा। आज अगर किसी से मिलने जा रहे हैं, किसी डेटिंग साइट से या सोशल साइट से मिल करके पहली बार मुलाकात हो रही है तो वो आपके लिए हानिप्रद हो सकती है। और आज के दिन अगर फिजिकल हुए लव लाइफ में पार्टनर से तो आप दोनों का रिश्ता आज ही खत्म हो जाएगा। आज से आपके बुरे दिन शुरू हो जाएंगे। इसलिए आज के दिन फिजिकल बातें, फिजिकल रिलेशनशिप के पीछे मत पड़ना और ठोस कमिटमेंट या आगे का निर्णय लेने का तो बिल्कुल मत सोचना। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में स्थिति खराब है। मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर कुछ आरोप लगा सकते हैं आपके ऊपर और आरोप लगा करके आपको छोड़ने की बातें करेंगे। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आपके पार्टनर के साथ में आपका दिन बहुत सुंदर बीतेगा, ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं तुला राशि वालों की। तुला राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज का दिन आपके कहीं शादी का प्रपोजल आ सकता है, शादी की बात बन सकती है। लव लाइफ में पार्टनर शादी का कमिटमेंट दे और आपकी शादी फिक्स हो जाए, या आप कोर्ट मैरिज भी कर सकते हैं आज के दिन। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आज के दिन पार्टनर की बहुत ज़्यादा आपसे बातें होने वाली हैं, फिर से बातचीत होकर के रिश्ता सुधरेगा और फिर से एक नई दिशा पकड़ेगा। मैरिड लाइफ में थोड़े बहुत मतभेद रहेंगे, हो सकता है कि ये कन्फ्यूजन की वजह से हो, लेकिन दिन अच्छा है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज के दिन आपको बार बार पार्टनर की कुछ बातें परेशान करेंगी, मन ही मन खटकती रहेंगी और ओवर थिंकिंग के शिकार होंगे और इस वजह से डिप्रेस होंगे, मानसिक तनाव होगा, ये स्थिति है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वालों सिंगल हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत खास है। आज आपको कोई बहुत अच्छा व्यक्ति मिल सकता है। हो सकता है कि आपका एक्स पार्टनर भी आपसे आज बात करने की कोशिश करे। लव लाइफ में आज के दिन आपके पार्टनर के साथ में संबंध तो आपके बहुत अच्छे रहेंगे, लेकिन आपको बचना है तो अपने पास्ट से, अपने एक्स पार्टनर से। उनके मैसेजेस, कॉल इत्यादि आ सकते हैं और इसलिए आप दोनों के बीच में झगड़े भी हो सकते हैं। वैसे आप दोनों लोगों की स्थितियां बहुत ज़्यादा अच्छी दिख रही हैं, पार्टनर के रिलेशनशिप में, लव लाइफ में स्थिति बहुत अच्छी दिख रही है, लेकिन ये थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम जो है वो आपको परेशान कर सकती है। आपकी कोई गलती नहीं होगी इसमें, लेकिन इस बात को पार्टनर आपको नहीं समझ पाएगा, पार्टनर आपकी इस बात को नहीं समझेगा, उसे तो आप ही गलत नज़र आएंगे उसका मैसेज कॉल आने की वजह से। इसलिए कोशिश कीजिएगा कि ऐसे कॉल मैसेज को पार्टनर देख ना पाए अगर वो साथ में है तो। मैरिड लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी है। मैरिड लाइफ में फिर से पार्टनर के साथ में संबंध अच्छे होंगे। जो गलतफहमियां हो गई थीं वो गलतफहमियां दूर होंगी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज के दिन आपके पार्टनर आपको बहुत गिफ्ट देंगे, बहुत भरोसा जताएंगे और हो सकता है कोई बड़ा निर्णय या बड़ा प्रॉमिस भी आपको करें, ये स्थिति है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं धनु राशि वालों की। धनु राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आपकी लाइफ में सबसे बेस्ट दिन बनने वाला है। अचानक से कोई ऐसा व्यक्ति आपको प्रपोज करने वाला है जिसके सपने आप देखते थे। लव लाइफ की स्थिति बहुत शानदार रहेगी। फ्यूचर की प्लानिंग हो सकती है और पेरेंट्स को लेकर के बात हो सकती है। फ्यूचर में क्या कैसे करना है, क्या डिसीजन लेना है, किस तरीके से आगे हमें मैरिज तक पहुंचना है, ये चीज़ें आज बात होंगी, इन चीज़ों के बारे में बात होगी। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में स्थिति थोड़ी सी ख़राब है क्योंकि पार्टनर से बातचीत अच्छी नहीं हो पाएगी। बातचीत करने के चक्कर में आपका अपमान भी हो सकता है। आज के दिन मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर बहुत समझदार नज़र आएंगे और आपके हर प्रकार से आपके साथ खड़े होंगे, सपोर्ट करेंगे और सबसे ज़्यादा आपको समझने की कोशिश करेंगे। आज उनके अंदर समझदारी देख करके आपको भी बड़ी प्रसन्नता होगी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज के दिन जितना हो सके पार्टनर से बातचीत करें, क्योंकि पार्टनर आपसे पीछा छुड़ाने की कोशिश कर रहा है। अगर बातचीत आप नहीं करेंगे तो उसे और मौका मिल जाएगा आपसे पीछा छुड़ाने का, ये स्थिति है।
दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मकर राशि वालों की। मकर राशि वालों सिंगल हैं तो आज का दिन बहुत ज़्यादा मानसिक अशांति रहेगी और डिप्रेस रहेंगे। लव लाइफ में स्थिति इतनी ख़राब हो जाएगी आज के दिन कि आपको समझ नहीं आएगा आप क्या कर रहे हैं। लव लाइफ में पार्टनर भी आपकी बिल्कुल कदर नहीं करेगा। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आज के दिन आपका बार बार पार्टनर ईगो हर्ट करेगा और इससे आप तकलीफ में ही रहेंगे। मैरिड लाइफ में थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम है, घर में कलेश की स्थिति बन रही है और अपने इमोशंस पे अपना काबू ना होने की वजह से भी दिक्कत है। वाणी पर नियंत्रण रखना चाहिए। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। पार्टनर के साथ में काफ़ी अच्छे संबंध रहेंगे और भरोसा भी पार्टनर के प्रति बढ़ जाएगा। ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आप डेट पर जा सकते हैं। आज के दिन लव लाइफ की स्थिति आपकी थोड़ी सी ख़राब है। लव लाइफ में पार्टनर आपके बस बहुत ज़्यादा खर्चे भी करवाएगा और आपके साथ में हर्ट भी करेगा, आपको बहुत तकलीफ भी देगा। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की स्थिति सामान्य है। मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा खुशियाँ आपको मिल सकती हैं। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज बड़ी खुशखबरी मिलेगी, पार्टनर के साथ संबंध अच्छे होंगे, ये स्थिति है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मीन राशि वालों की। मीन राशि वालों सिंगल हैं तो आज के दिन आप डेट पर जा सकते हैं। आज के दिन लव लाइफ में आपके पार्टनर के साथ में आपके संबंध बहुत अच्छे नज़र आएंगे और हो सकता है कि कोई प्लानिंग बनाएं आज कहीं घूमने की, कहीं जाने की प्लानिंग बन सकती है। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की स्थिति सामान्य है। मैरिड लाइफ में विदेश यात्रा हो सकती है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में कोई महंगा गिफ्ट आपको दे सकते हैं पार्टनर और आज बहुत ज़्यादा अच्छा दिन बीतेगा, ये स्थिति है। दोस्तों, यह था आज का लव rashifal. अगर आपको आज का लव rashifal पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।